बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to my YouTube channel. I hope आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। और आज की इस वीडियो में मैं नित नए डिज़ाइन लेके आई हूँ जो कि विंटर स्टफ़ पे हैं और plain stuff है और या हल्का फुल्का जो है ना चिकन स्टफ़ है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। तो चलें चलते हैं, स्टार्ट करते हैं पहले वाले ड्रेस से।
जी तो फ़र्स्ट ड्रेस जो है ये निशात का है। मैंने निशात से बाय किया था, जो कि आप लोगों ने मेरी शॉपिंग वाली वीडियो में देखा होगा, शॉपिंग व्लॉग में। आ, ये मैंने आप लोगों को दिखाया था उसमें। और बिल्कुल सिंपल सा ड्रेस है, ये मैंने टू पीस लिया था। ऑल ओवर जो है ना ये तकरीबन plain में ही है सारा, ट्राउज़र भी इसका plain है और सिर्फ जो है ना नेक पे एम्ब्रॉयडरी हुई हुई है, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं। हाँ, नेक जो है वो काफ़ी जो है ना फैलाव में है, ये एम्ब्रॉयडरी काफ़ी नीचे तक है इसकी। और इसके साथ जो है ना सिर्फ एक बारीक सा पैच था जो कि मैंने ट्राउज़र पे लगवा लिया हुआ है, वो भी स्लीव्स के लिए था। तो बाकी जो है ना सारा मटेरियल वगैरह और designing जो है वो मैंने ख़ुद से क्रिएट की है इसके ऊपर। सबसे पहले जैसे कि आप लोग नेक पे देख रहे हैं, यहाँ पे ये ऑलरेडी दो पट्टियाँ इसी तरह थी Embroidered थी और इनके दरमियान थोड़ा सा जो गैप था ना उसके ऊपर दरमियान में मैंने शटल की लेस लगवा ली हुई है। शटल की लेस भी बहुत प्यारी है। इसके अंदर ये देखिए थोड़ा तिल्ला भी ऐड है, यानी ये मिक्स है रेशम और गोल्डन तिल्ले की बनी हुई है। तो ये इसके दरमियान में मैंने दोनों साइडों पे यूँ रख के लगवा के उसके दरमियान में फिर जो है ना स्किन कलर के पर्ल्स लगा दिए हमें, थोड़े थोड़े फासले पे, यानी करीब करीब करके दो दो पर्ल्स जो है ना वो मैंने इसके ऊपर लगा दिए हुए हैं। उसके अलावा बाकी फिर designing जो है वो दामन और स्लीव्स पे है। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं ये है इसकी दामन की designing. और इस तरह ये देखें नीचे तो इसके वो लेस लग गई हुई है, शटल की लेस जो कि मैंने नेक पे भी लगवाई हुई है, अंदर जो है ना वो पलटा लग गया हुआ है इसकी फिनिशिंग के लिए। और ये देखें थोड़े से चौड़े चौड़े वाले प्लेट जो है ना ये मैंने इस पे लगवाए हुए हैं। तकरीबन ये दो से तीन सूतर चौड़ा प्लेट है। और इसके ऊपर जो धागा भी है ना वो भी मैंने स्किन कलर का यानी कंट्रास्ट में ख़ुद लगवाया है कि ये ज़रा इसकी जो है ना सिलाइयाँ ये भी प्रोमिनेंट हों और प्लेट भी थोड़े चौड़े चौड़े हों। और ये तकरीबन कितने आठ प्लेट हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक है, ये आठ प्लेट हैं। और उसके ऊपर ये देखिए स्ट्रिप्स जो है ना ये बना के ये भी ये चेपी के ऊपर बनाई गई हैं, पहले स्ट्रिप्स तैयार की हैं और फिर वो इसके अंदर थोड़े थोड़े फासले पे लगा दी हुई हैं। ये देखिए इस तरह से, बस थोड़ी सी ये ना इसमें रफ़ लुक आ रही है। वो मैंने टेलर को बोला था, मैंने कहा इस दफ़ा आपने इतनी फिनिशिंग से जो है ना ये डिज़ाइन नहीं बनाया है, लेकिन बस फिर क्या करें, कभी ऊंच नीच हो जाती है स्टिचिंग में। लेकिन ओवरऑल जो है ना designing तो बहुत अच्छी लग रही है। उसके अलावा ये स्लीव्स पे भी मैंने इसी तरह से डिज़ाइन करवाया है, बिल्कुल दामन की तरह है। हाँ, लेकिन इसमें प्लेट जो है वो कम है, यानी उसमें आठ प्लेट थे तो इसमें चार प्लेट है। साढ़े छः इंच पैंचा है और इस पे जो है ना ये पिंटेक्स डाले हुए हैं एक एक इंच के फासले पे।
ठीक है।
इसके अलावा ये वाली लेस जो है ये स्लीव्स के लिए साथ में मिली हुई थी, जो कि मैंने, क्योंकि स्लीव्स का डिज़ाइन मैंने दामन की तरह का सेम रखना था, इसलिए फिर मैंने ये पैंचे पे यानी ट्राउज़र पे लगवा लिया और कुछ इस शेप में है।
और
ये देखें, ये अंदरूनी साइड है ट्राउज़र की, अंदर वाली साइड, ठीक है, और ये जो है ना बाहर वाली है, यानी इस तरह से आ रहा है बिल्कुल ये स्टाइल आएगा। ये देखिए, ये वाला, ये अंदर वाली साइड है और ये यूँ थोड़ी सी तिरछी होके थोड़ी नोक वाली शेप बन रही है इस तरह से।
जैसे कि
देख रहे हैं आप लोग, ये वाली शॉल है, इसके साथ यही बहुत अच्छी और डिसेंट लग रही है, क्योंकि पीच कलर थोड़ा सा वो फ्रेश है तो इसके साथ थोड़ा कंट्रास्ट ही शॉल या स्टॉलर अच्छा लगेगा। सेम कलर का जो है ना वो इतना अच्छा नहीं। ये मैंने प्लेन सूट लिया था, उसके ऊपर जो है ना मैंने designing करवा के स्टिच करवाया है और ये इसके साथ जो है मैंने स्टॉलर लिया है।
नहीं लग रहा।
स्टॉलर भी इतना अच्छा एग्जैक्ट कलर मैच करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है, लेकिन हाँ मुश्किल भी थी। मैंने बहुत ज़्यादा कोई तकरीबन दस पंद्रह शॉप्स पे विज़िट किया, सारी ये तकरीबन स्टॉलर वाली शॉप्स जो है ना सभी पे विज़िट किया, तो आखिरकार फिर मुझे ये इसके साथ मैचिंग मिली जो कि डिसेंट भी लग रहा है, क्योंकि ये कलर जो था ना ये मल्टी कलर इसके ऊपर मैंने यूज़ किया हुआ है, तो इस वजह से कुछ आ, मतलब इसके साथ कुछ अच्छा नहीं लग रहा था, कुछ समझ नहीं आ रही थी कि इसके साथ क्या होना चाहिए। या मैंने सोचा था कि मैं जिंक कलर का इसका दुपट्टा डाई करवा लूँ, लेकिन जिंक कलर क्योंकि कच्चा होता है, इसका रंग कभी भी पक्का नहीं आता, तो फिर वो भी बाद में मेरे लिए इशू होता। अब स्टॉलर जो है ना वो सेम कलर का मिलना तो बहुत ही मुश्किल हो रहा था, तो मैं चाह रही थी थोड़ा अच्छा सा स्पेशल सा भी हो जो, जो कि ड्रेस के साथ जो है ना इसकी खूबसूरती में इजाफ़ा करे, तो इस इसलिए फिर बड़ी मुश्किल से मुझे ये जो है ना ये सेल्फ़ में मिल गया। वूलन, वूलन का जो है ना वूल का स्टॉलर है, बहुत ही वैसे भी विंटर के लिहाज से बड़ा अच्छा स्टफ़ है, मोटा और गर्म भी है, और ये डबल साइडेड है ना। ये देखें इसकी एक साइड में जो है ना वो जिंक कलर ज़्यादा आ रहा है और मरून कलर कम है, तो इसलिए ये भी बहुत अच्छा इसके साथ जा रहा है। और अगर इसके साथ हम कंट्रास्ट जो है ना के तौर पे कैरी करना चाहें तो ये देखें बेस कलर ज़्यादा जो है ना मरून है और इसके अंदर जिंक कलर आ रहा है, तो ये देखें दोनों साइड ही इसके साथ बहुत अच्छी लग रही हैं। तो जिस तरह भी इसको चाहूँ तो मैं कैरी कर सकती हूँ, लेकिन हाँ फ़िलहाल मुझे ये कि ये ज़्यादा डिसेंट लग रही है ये वाली साइड इसके साथ। और जी ये हो गया स्टॉलर। स्टॉलर मैं हटा देती हूँ, बाकी आप लोगों को मैं सारी जो है ना designing जो है ना वो डिटेल में चेक करवाती हूँ कि मैंने इसके ऊपर क्या करवाया है।
अच्छा तो ये है।
एक्चुअली जेंट्स शॉप पे जो है ना ये स्टफ़ मुझे नज़र आया था, थोड़ा सा ये खद्दर स्टफ़ में है और लाइनिंग थी मल्टी कलर में ना, बड़े प्यारे प्यारे से कलर अच्छे लग रहे थे। तो इसको देख के फिर मुझे तभी आइडिया आया कि इसको मैं ना किसी तरीके से किसी plain stuff सूट के ऊपर, लेडीज़ यानी सूट के ऊपर designing कर सकती हूँ। तो इसलिए फिर ये लूज़ फैब्रिक था तो उनसे मैंने ये designing के लिए थोड़ा सा ले लिया था।
और ये मैंने ऑलरेडी रखा हुआ था कि ये जिस भी कलर के ऊपर ज़्यादा जो है ना सूट करे, या ब्लैक के ऊपर बहुत अच्छा लग रहा था और या फिर ये जिंक कलर के ऊपर बहुत ज़्यादा उठा है ना, तो इसलिए ब्लैक तो ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा ड्रेसेस मेरे बने हुए थे, इसलिए फिर वैसे भी सूट भी ज़्यादा ये जिंक कलर के ऊपर किया है। तो इसके ऊपर फिर मैंने ये स्ट्रिप्स जो है ना, बस वो तक, तकरीबन स्टफ़ जो है वो आपने मेरा देखा लूज़ फैब्रिक में, वो लंबी लंबी लाइनों में था और उसको फिर मैंने इस तरह से लगवाया कि ये designing में जो है ना आड़ी आड़ी लाइनें आ रही हैं और बिल्कुल ये हाफ इंच की पट्टियाँ जो है ना ये मैंने उतने ही बराबर फासले से रख के दो पट्टियाँ बाजू पे लगवा दी हुई हैं। और नेक पे भी जो है ना ऐसे जैसे कुर्ता पट्टी होती है उसकी, उसी के स्टाइल में पट्टी नहीं तैयार करवाई, बस ये कि उसकी लुक मतलब उस तरह की लुक में जो है ना वो पट्टी मैंने लगवा ली हुई है यहाँ पे। और इसकी भी आ, इसी कपड़े की स्टफ़ की जो है ना ये देखिए नेक पे पाइपिंग भी हुई हुई है, ठीक है। ये इस तरह से ये नेक रेडी है। उसके अलावा दामन पे जो डिज़ाइन है वो भी थोड़ा डिफरेंट सा मैंने लुक दी हुई है, आप लोगों को दिखा देती हूँ। ये देखें इस तरह से बिल्कुल, ये देखें ना बराबर दरमियान में जो है ना दामन का ये मिड मिड में से ये इस तरह पट्टियाँ जो है ना बड़े वो लेवल रख के मतलब इसका जो है ना बैलेंस रखा हुआ है, हर तरह से दोनों साइड से बराबर आए, इस साइड से भी और इस साइड से भी। और ये कितनी स्ट्रिप्स हैं जी, ये छः स्ट्रिप्स लगी हुई हैं, ठीक है। और यहाँ नोक तक ख़त्म हो रही हैं, तो बड़ी अच्छे तरीके से जो है ना इसकी फिनिशिंग आ गई है और इसकी सेटिंग भी हो गई है, बैलेंस बहुत अच्छा हो गया है। तो ये देखें बहुत ही खूबसूरत इसके ऊपर ये कलर भी बहुत अच्छे लगे हैं, ये designing भी स्टफ़ की जो है लाइनिंग में आ रही है। और जिस तरह से मैंने ये जिस एंगल से मैंने स्ट्रिप्स लगवाई हैं तो बहुत ही प्यारा ये देखिए ओवरऑल डिज़ाइन जो है ना खूबसूरत बन गया है। उसके अलावा जो है इसके अंदर फिर बाकी तो हर ड्रेस के अंदर आपको पता है कि एजिंग ये जो पलटा करवाते हैं ये तो मस्ट है, इसके साथ हैमिंग हुई हुई है। और उसके अलावा ये इसका ट्राउज़र है, ट्राउज़र का पेंचा जो है ये सात इंच लूज़ रखवाया हुआ है मैंने। और ये थोड़ा सा फ्लेक्सिबल स्टफ़ है इसलिए आ, मुझे लगा कि इसका थोड़ा सा लूज़ पेंचा जो है ना वो अच्छा लगेगा। और पेंचे भी, भी बिल्कुल बाजू की तरह, जैसे ये डबल पट्टी मैंने बाजू पे लगवाई थी, इसी तरह पेंचे पे भी उसी तरह से दो पट्टियाँ और दरमियान में थोड़ा सा फासला रख के ये लगवा दी हुई है।
जी तो थर्ड वाला ड्रेस जो है वो ओवरऑल आप लोग देख रहे हैं कि इस तरह से है और इसके साथ जो है ये प्रिंटेड टाइट्स हैं, थोड़े से मल्टी कलर और कंट्रास्ट कलर में, और साथ में जो है ना स्टॉलर, क्योंकि इसके ऊपर मैंने मल्टी कलर यूज़ किया हुआ है तो इसलिए इसका जो है ना स्टॉलर वो सेम कलर सेम ही अच्छा लगेगा बेस के साथ, ताकि ये जो इसका अपना जो ये डिज़ाइन या कलर है ना ये भी इनहेंस। जैसा कि आप लोग ये स्टफ देख रहे हैं karandi है और ऊपर ये स्किन कलर में जो है ना ये चिकन में बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन बना हुआ है। इसके ऊपर ये देखिए सारा ऑल ओवर में। जी तो फिर मैंने सोचा कि ये बहुत सिंपल सा है और इसको थोड़ा सा कुछ डिफरेंट सा मतलब designing की जाए ना, इसके ऊपर थोड़ा इसका क्योंकि कलर खुद भी ये डल सा है नेवी ब्लू, और इसके ऊपर थोड़े ब्राइट कलर यूज़ करके। खैर पहले पहले मैंने इसके साथ ये टाइट्स ली थी। ये जो टाइट्स है ना ये इसके कलर्स बहुत प्यारे लग रहे थे और इसके साथ क्योंकि मैच भी हो रहा था इसके साथ जब रखा तो बहुत ही प्यारा लगा। फिर जब ये मैंने टाइट्स इसके साथ ले ली तो फिर मैंने सोचा कि अब इस इन्हीं कलर्स को ना इसके ऊपर अप्लाई किया जाए, तो इसलिए फिर मैंने तकरीबन उसमें से जो एक दो कलर जो थोड़े ब्राइट हैं या इन्हेंस हो रहे हैं तो वो फिर मैंने लिए। और
और इसी तरह से ये देखें जैसे नेक के ऊपर है ना इस तरह से स्ट्रिप लगी हुई है, थोड़ी सी लॉन्ग में है और नीचे से ये देखें इस तरह से इसकी आउटलाइनिंग की तरह इसको बाहर वाली पट्टी को जो है ना उसके गिर्द ऐसे लगा दिया हुआ है, ठीक है। और उसके अलावा ये शोल्डर पे भी ये देखिए इस तरह से साथ साथ इस तरह कंधे की ये जो होती है सिलाई, उसके साथ ही यूँ स्ट्रेट आके और इस तरह से ये फोल्ड हो गया, ठीक है। ये जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यूँ आके बिल्कुल स्ट्रेट यूँ अंदर यहाँ जहाँ पे कंधा जो है ना वो ख़त्म होता है ना, बिल्कुल उसके साथ आ रहा है, आ रही है ये चीज़ यूँ करके यूँ दोनों साइडों पे इसी तरह से अप्लाई कर दी हुई है। उसके अलावा जो है ना स्लीव्स के ऊपर भी इसी तरह से यही डिज़ाइन बना दिया गया है। तो इसकी वजह से ये देखिए ना बहुत ही खूबसूरत designing भी हो गई। जैसे प्लेन पे भी हम करते हैं तो अगर हल्का हल्का कोई प्रिंट है या हल्का हल्का सा कोई चिकन बना हुआ है तो उसके ऊपर भी हम इस तरह से कोई भी स्ट्रिप्स वाली या कोई भी हैवी थोड़ी सी designing उसको यानी हैवी करने के लिए designing कर सकते हैं। तो ये आइडिया आप लोगों को अच्छा लगा होगा। कुछ यानी plain stuff पे तो मैंने पहले किया ही हुआ है इस तरह की designing, लेकिन अब मैंने लास्ट वीडियो में जो है ऑल ओवर प्रिंट पे भी बताई आपको। और इस तरह हम चिकन का भी जो कोई इस तरह का लाइट सा चिकन प्रिंट है तो उसके ऊपर भी हम इस तरह से ये designing अप्लाई कर सकते हैं। तो इसकी जो शेप है वो थोड़ी सी ए लाइन में है क्योंकि इसके साथ टाइट्स है, तो इसलिए इसका जो है ना दामन मैंने वो थोड़ा सा खुला रखा हुआ है। ये देखिए ए लाइन शेप में शर्ट है और सिंपल है इसका दामन, बस फोल्ड किया हुआ है सिंपल से सिलाई से, यानी मशीन की जो होती है, इसकी कोई एजिंग वगैरह भी नहीं की हुई। और ए लाइन शेप में आके और ये जो है ना इसके चौक थोड़े से छोटे रखे हुए हैं, यानी इसकी फिटिंग लाइन थोड़ी सी ज़रा मैंने ज़्यादा रख दी हुई है क्योंकि इसके साथ टाइट्स है, तो इस वजह से हम लोग अपनी मर्ज़ी के मुताबिक जो है ना इसके स्लिट्स जो है ना वो छोटे भी, मज़ीद छोटे भी कर सकते हैं। तो ये देखें जी इसकी ऑल ओवर लुक। तो बैक जो है वो इसकी plain है, plain karandi की है, ये देखें इस तरह से जी। तो आज की मेरी designing यहीं तक थी। अब मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ कि ये पहन के जो है ड्रेसेस किस तरह से लगते हैं, इनकी ओवरऑल लुक जो है वो किस तरह से आती है कंप्लीट पहन के और कैरी करके। तो इंस्टाग्राम आईडी जो है वो आप लोगों को स्क्रीन पे शो हो रही है, तो आप लोग मुझे वहाँ पे अप्रोच कर सकते हैं। जैसा कि मैंने बताया था कि अब मैं ड्रेसेस जो हैं ये कस्टमाइज़ भी करूँगी। अगर आप लोगों को इनमें से कोई ड्रेस पसंद है, आप लोग बनवाना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पे आप लोग फॉलो करें और मुझे इनबॉक्स करें और अपनी मर्ज़ी के ड्रेसेस आप लोग बनवा सकते हैं। और इंस्टाग्राम आईडी जैसे कि स्क्रीन पे शो हो रही है। तो वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट ज़रूर किया करें। अपना ख्याल रखिएगा, मुझे भी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।